Hello friends, welcome to the chef. तो फ्रेंड्स चलिए आज हम लेकर आए हैं आपके लिए मेथी की भाजी और ड्राई झींगे। तो हमने यहाँ पे एक गट्टी मेथी की भाजी ली है फ्रेंड्स, और इसको हमने अच्छे से धो के रख दिया है पानी निथरने के लिए। और हाफ कप हमने यहाँ झींगे लिए हैं जो कि ड्राई झींगे हैं। और हमने यहाँ पे लिया है एक कट्टी लहसुन है, दो से तीन इंच अदरक के टुकड़े हैं, चार से पाँच हरी मिर्चें हैं जो कि लाल वाली हैं, जिसे हम इस तरह बारीक बारीक चॉप कर लेंगे। और एक कढ़ाई में हम सौ ग्राम के करीब तेल ले लेंगे और तेल को गर्म होने रख देंगे। जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा तो हम इसके अंदर लहसुन और अदरक बारीक कटा हुआ जो हमने चॉप करके रखा था वो डाल देंगे। और लहसुन अदरक को हम पकने देंगे, मतलब फ्राई होने देंगे। जैसे ही हमारे लहसुन अदरक फ्राई हो जाएगा तो हम अपनी जो हरी मिर्चें हैं जो हमने लाल वाली दिखाई थी आपको वो डाल देंगे। तो यहाँ पे तो हमारा लहसुन अदरक फ्राई हो चुका है, तो हम इसमें अब मिर्चें ऐड कर देते हैं। यहाँ पे हमने लाल मिर्चें लेने का रीज़न ये है क्योंकि हमारी भाजी भी हरे कलर की है तो मिर्चें भी हरी डालेंगे तो सब मिक्स हो जाएगा। तो हमने रेड मिर्चें इसलिए ली हैं, आप इसमें हरी मिर्च भी डाल सकते हैं फ्रेंड्स। तो ये जब सब चीज़ें फ्राई हो जाएंगी तो हम इसमें भाजी ऐड कर देंगे और मिक्स करते जाएंगे। हम इसे थोड़ी थोड़ी भाजी डालेंगे और मिक्स करते जाएंगे। इसी तरह हम सारी भाजी को ऐड कर देंगे। अब हम अच्छे से भाजी को मिक्स कर लेंगे। तो फ्रेंड्स जिस तरह जैसे कि आप देख ही सकते हैं कि हमारी भाजी अभी इतनी ढेर सारी दिख रही है, लेकिन ये पकने के बाद इतनी नहीं रहेगी, बहुत थोड़ी सी हो जाती है पक्के भाजी। भाजी में यही खासियत होती है, तोड़ने में और दिखने में तो बहुत ही टाइम लेती है, बहुत ज़्यादा ही दिखती है, लेकिन जब पकती है तो पक के थोड़ी ये श्रिम हो जाती है। और इसमें हम हाफ टी स्पून से भी कम नमक डाल देंगे या फिर स्वाद के अनुसार, नहीं तो भाजी में नमक बहुत जल्दी निकल जाता है। इसे हम पकने छोड़ देते हैं। तो ये अपना पानी देखिए कितना छोड़ चुकी है भाजी। तो ये ज़्यादा पक पक के इसका कलर ख़राब नहीं हो, इसलिए हम भाजी को थोड़ा साइड से वो कढ़ाई के ऊपर कर देते हैं और बीच में भाजी को, बीच में हम सिर्फ पानी को ही पकने देंगे ताकि पानी जल्दी सूख जाए। तो इस तरह से हमारी भाजी भी जल्दी बन जाएगी और कलर भी ख़राब नहीं होगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे पानी काफ़ी हद तक सूख चुका है, तो हम वापस से भाजी को मिक्स कर लेते हैं और हल्का फुल्का पानी रहने देंगे क्योंकि झींगे भी थोड़ा सा पानी ऑब्जर्व करेंगे। तो ये अब हम जो हमारे ड्राई झींगे हैं जो कि रोस्टेड झींगे ही हैं, अब हम इसको कढ़ाई में डाल देते हैं भाजी के साथ और इसे हम सिर्फ दो से तीन मिनट ही पकाएंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमने आपको पहले याद होगा कि झींगों की, ड्राई झींगों की सफाई दिखाई थी, जिसमें हम धो के वॉश करके सुखा के और ड्राई करके इनको अच्छे से भून के रख लेते हैं ताकि हम जब भी सब्ज़ी या भाजी या सूप या सालन बनाएं तो हमारे पास तैयार झींगे हों तो हम उठा के इसका यूज़ कर सकें। तो यहाँ पे हमारे झींगे बन के रेडी हो चुके हैं।
तो इनको हम अब डिश आउट कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए आप कैसे झटपट से गर्मा गर्म झींगे और भाजी बन के तैयार हो चुकी हैं और ये वैसे भी गर्म होते हैं खाने में और कैल्शियम से भरपूर होते हैं। तो आप इस सर्दियों में इनका फ़ायदा ज़रूर उठाइए। तो फ्रेंड्स आपको ये डिश मेरी कैसी लगी बताई हुई लाइक और share करना बिल्कुल मत भूलिए। कमेंट्स में मुझे ज़रूर बताइए। फ्रेंड्स आप मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए।